खबननाई न्यूज चैनल को सब्स्क्राइब करें और बैल आइकन दबाकत हमारी सभी न्यूज प्राप्त करें रश्कार आप देख रहे हैं खबननाई नोर मैं हूँ आपके साथ प्रिची शर्मा वेशिक महामारी काल के बाद मुश्किलों से जूज रहे लोग भोली और सबे बारात परवपर भूके ना रहे इसलिए एक समाज सेवी ने सरहानी पहल को सफल बनाया है जी हाँ आपको बता दे कि कानपुर देहात के सिकंदरा तैसिल में आने वाले जमोरा गाउं के समाज सेवी रवी कटियार के नैतत में शाररिक दूरी का पालन करते हुए जरुत मंदों को 5 किलो ग्राम शक्कर वित्वित की उन्होंने बताए कि कोरोना महामारी का प्रभाव सबसे ज़्यादा अहसाय लोगों की अजीविका पर पड़ा है महामारी के कारण उनको दो वक्त का भोजन जुटाने में भी सबसे ज़्यादा शंगर्च करना पड़ रहा है कोरोना महामारी की प्रभाव के कारण होली और मुस्लिम तहवार सबे बरात पर समुदाई को भूके ना सोना पड़े इसके लिए समाज सेवी ने लाखों रुपे खर्च कर ग्रामिलों की सेवा की तो वहीं इस्थानी लोगों ने बताये कि बीटे पांच वर्सों से अनवरत ऐसे ही गरीबों की सेवा करते चले आ रहे हैं फिर चाहे वो हिंदू हो या मुसल्मान लगबग में जो ट्राली सदी में लक्ती चल भाई थी आज हमारे बती में तहजीज जकंगरा दिला कानपूर देहाथ हमारे बगलू कडियार बेटा हर गरीब भी सेवटी और मदद करना खाना पीना तो वार्द बगता गया हमारा भी सुबरात वारेकल अज़िवग पर महारी मदद किया है अब लाग लाग बेरूब को सुब्रिया देते हैं कि है मरे मौना वो खुश और आबाद रहें ऐसी हमेशा ही मदद करते रहें हो सकता है कि हमारे बच्छा वस्जी का अच्छा नाम करें अच्छा रूसल करें अच्छा इनके दोरां क्या-क्या मतलब लोगों की सेवा कैसे सक्कार और गैरा कि मदद की नल भी लगवा दिये बच्चे ने यहां जहाँ पाने की परेशानी थी और लेहाजा एक मठिया भी थी इसको लोग बागो नंदुचाल लाग रुपा उठा भी लिए कोई धर्चा नहीं किया और आज हमारे इस बच्चे ने गिरी मारे तूटो सिकंदरा कानपर देहां से सुभास कटियार की रिपॉर्ट आज की खबरों में इतना ही बने रहे हमारे साथ खबर नाइन में